हेलो दोस्तों, namkeen kitchen में आपका स्वागत है। तो आप देख सकते हैं ये चटपटे से नाश्ते कितने ही स्वादिष्ट और सुंदर लग रहे हैं, खाने में भी इतने ही लाजवाब हैं दोस्तों। चलिए बनाते हैं नाश्ते किस तरीक़ा से बनते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेंगे 400 ग्राम प्याज, इसको हम कट करेंगे तो हमारा 300 ग्राम प्याज जो है यहाँ आ, कट कर लिए हैं हमने, पूरे छिलके उतार के हमारे तैयार हुए हैं। अब हम इसमें मिला दे रहे हैं 200 ग्राम बेसन, यानी 400 ग्राम प्याज 200 ग्राम बेसन हम मिला ले रहे हैं। अगर बेसन हमारे कम पड़ेंगे तो मैं और भी डाल दूँगी। अब मैं डाल दे रही हूँ बिल्कुल भी दो चुटकी में जवाइन। बहुत ज़्यादा जवाइन नहीं डालना है हमको, बिल्कुल हाथ से क्रश करके डाल देना है, जिससे इसके जो खुशबू जो है उतर आएँगे। अब हम इतना ही मंगरेल को डाल देंगे, जितना हमने जवाइन डाला है ना उतना ही मंगरेल हम यहाँ डाल देंगे। और मंगरेला से भी बिल्कुल भी अच्छे लगते हैं आपके पकौड़े। तो यहाँ देखिए हम इसमें हरे चीज़ बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे, जैसे धनिया वगैरह है, मैं धनिया वगैरह से ही इसको बनाऊँगी, बिल्कुल भी चटपटा, तो बिल्कुल भी सादे ढंग से बना रही हूँ। थोड़ा सा मैं मसाला को डाल दे रही हूँ, यानी डेढ़ चम्मच हमने मसाला डाल दिया है। और हम यहाँ डाल दे रहे हैं हल्दी पाउडर आधा चम्मच, थोड़ा सा हमने आधा चम्मच इसमें अमचूर पाउडर डाल दिया, थोड़ा सा हम जीरा को भी डाल दे रहे हैं, जीरा से इसके फ्लेवर अच्छे आ जाएँगे। अब हम डाल दे रहे हैं स्वादानुसार नमक और थोड़ा सा हम चिली पाउडर डाल दे रहे हैं। चिली पाउडर ये तीखी है हमारी, कश्मीरी नहीं है, चिली थोड़ी सी तीखी है क्योंकि ऊपर से हमें और भी हरी मिर्चें डालने हैं, तो मैं इसको बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनाऊंगी। और इसको हाथ से मैं अच्छी तरीक़ा से मैश कर लूँगी। मैश करने के बाद थोड़े थोड़े जब पानी हम इसको छींटे मारने हैं और हमें पकौड़े का इसका एक डोसा बना लेना है। तो देखिए दोस्तों, इसको हमें सादे ढंग से ही बिल्कुल भी घर के मसालों से हमको बनाना है और हम ऊपर से किस तरीक़ा से चटपटा बनाएंगे आगे की वीडियो में देखते हैं। तो इस तरीक़ा से हम हाथ से ही इसको मैश कर लेंगे, चम्मच से नहीं मैश हो पाएंगे। जब हमारे पानी जो है बिल्कुल भी सूख जाएंगे, इसमें प्याज वाले जो पानी निकलते हैं, तो हम इसमें छींटे मार के थोड़े से पानी को डाल देंगे। अब देखिए हमारे बेसन कम पड़ गए हैं, डो नहीं बन पा रहे हैं, थोड़ा सा हम इसमें बेसन को और मिला दे रहे हैं और पानी के छींटे डाल के और इसको थोड़ा सा हम गीला बनाएंगे तो हम पकौड़े बनाएंगे। तो दोस्तों अगर आप पकौड़ियाँ हर समय खाते हैं तो आप इसको चटपटा बनाना चाहते हैं तो मेरे तरीके से चटपटा बना के बच्चों को भी खिलाइए और बड़ों को भी दे दीजिए, मेहमान आए तो उनको भी दे दीजिए, बिल्कुल भी अच्छे लगेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं बनेंगे। और मेहमान तो बिल्कुल भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे और पूछेंगे कि ये कैसे बनाया है। जैसे अपने लोग जो मेहमान होते हैं, जैसे भाई होते हैं, मामा होते हैं, तो, तो ज़रूर ही पूछ लेंगे, दूसरे पूछें या ना पूछें, अपने तो ज़रूर पूछेंगे। तो आप देखिए इस तरीक़ा से इसको मैश करके पकौड़े की तरह बना लीजिए। अब हम पकौड़े तलने जा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं पकौड़े को हम किस तरीक़ा से फैला के हाथ से यहाँ डाल दे रहे हैं। तो हमने पहले से ही तेल यहाँ रख दिया है गर्म होने के लिए और उसी में हम पकौड़ों को बना ले रहे हैं।
तो आप चाहें तो गोले गोले बना सकते हैं छोटे छोटे पकौड़े बना सकते हैं या इस तरीक़ा से चिपटे बना सकते हैं। तो दोस्तों, हमने बहुत लंबा हमारा वीडियो हो जाएगा, मैं नहीं डाल रही हूँ यहाँ। मैं लच्छेदार पकौड़े बनाई हूँ और लच्छेदार पकौड़े बना के हमने इस तरीक़ा से उसको सजा के हरे ग्रीन ग्रीन से बना लिए हैं और चटपटे से हम बना के छोले भटूरे की तरह या जो कहिए पकौड़ों की तरह या चट चाट की तरह मैं इस तरीक़ा से इसका फ्लेवर बना दूँगी और बहुत ही चटपटा लगेंगे ये। तो ये देखिए मंचूरियन जिस तरीक़ा से कहते हैं तो मंचूरियन की तरह इसका स्वाद, हर स्वाद उसमें आएगा, हर पकौड़ों का स्वाद आएगा उसमें, हर चीज़ का टेस्ट आएगा, उस तरीक़ा से मैं बना के इसको दिखलाऊँगी। तो इस तरीक़ा से हम पकौड़ों को तल ले रहे हैं। तो ये आप सादे पकौड़े हो गए और उस तरीक़ा से आप इसको खाइए और अगर आपको चटपटा खाना हो तो दूसरे तरीके से बना लीजिए। तो ये देखिए हम यहाँ तल ले रहे हैं इसको और तलने के बाद हम इसको बनाएँगे। तो ये दो दोस्तों इस तरीक़ा से आप तल लीजिए और मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, कमेंट करना नहीं भूलिएगा, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं, अब हम दूसरा बैच भी इसमें डाल दे रहे हैं और उसके बाद हम आपको दिखलाते हैं। तो जब आपका तेल बहुत हीट हो जाए तो उसको थोड़ा जब आप डाल लीजिए तो धीमा कर लीजिए।
खुला बारे आय
तो ये देखिए दूसरा बैच भी हमने डाल दिया है और दूसरा बैच मैं निकाल ले रही हूँ। तो सारे पकौड़ों को मैं निकाल के दिखला रही हूँ बना के आपको। ये पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनने वाले हैं दोस्तों और सबको पसंद आएँगे। जो भी चटपटे हैं बच्चों को तो बिल्कुल भी पसंद आएँगे। साठ परसेंट सत्तर परसेंट लोगों को तो ज़रूर पसंद आएँगे। हाँ, चालीस परसेंट वालों को शायद ज़्यादा खाने की इच्छा हो, लेकिन इस तरीक़ा से चटपटे तो बहुत लोग खा सकते हैं।
देखे ना वीडियो।
तो देखिए हमारे सारे पकौड़े बन गए हैं और एक मैं प्लेट में इसको ले ले रही हूँ और इसको मैं चटपटा अब बनाऊँगी। तो इस प्रकार से पकौड़ियों को आप फैला लीजिए और उसके ऊपर चटपटा बना लीजिए। जिसको भी खाना हो तो जिस प्लेट में आपको देना हो उसी प्लेट में आप चटपटा बनाइए। तो आप देख सकते हैं मैंने हरा धनिया इस पर डाल दिया है। मैंने हरा धनिया काट लिया था, इसको मैं डाल दे रही हूँ। थोड़ा बहुत हल्का हल्का सा ही डाल रही हूँ। अब मैं यहाँ डाल दूँगी हरा लहसुन। हरा लहसुन जो है आपके यहाँ हो तो उसको कट करके डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। अब हम यहाँ डाल दे रहे हैं थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ मूली। ये देखिए इस तरीक़ा से मैं मूली को डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा हम डाल देंगे हरे मिर्च। तो जितने भी आप चटपटे से हों, कोई भी आपके यहाँ सामान हो जो चटपटा खाने वाला हो तो ये सबसे आप सजा के इसको दे सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा सा हमने दही को यहाँ भी ऐड कर दिया है जिससे इसका फ्लेवर जो है बढ़ जाए।
अब हम इसमें डाल दे रहे हैं टोमेटो सॉस। टोमेटो सॉस, मीठी चटनी जो भी आपके पास हो डाल सकते हैं। तो ये हम टोमेटो सॉस हम इसमें थोड़ा सा डाल दे रहे हैं, थोड़ा सा मीठी चटनी है, मीठी चटनी को भी डाल दे रहे हैं। थोड़ा सा आप डाल दीजिए चिली सॉस, तो उससे भी आपका फ्लेवर इसमें बढ़ जाएगा। ये देखिए हम ढक्कन में निकाल के इसको डाल दे रहे हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा गिर जाएँगे, बहुत ज़्यादा मत डालिए, बहुत हल्के हल्के से डालिए जिससे ये चटपटा हो जाए। तो ये देखिए हमने डाल दिया है सॉस, सोया सॉस हमने थोड़ा सा मिला दिया है, इससे और भी इसके फ्लेवर अच्छे हो जाएँगे। अब ये बन गए हैं चटपटे से, कितने अच्छे लग रहे हैं। अब चाहे तो और भी ऊपर से मूली का ग्रीसिंग कर लीजिए और चाहे तो आप तीखा खाते हो तो चिली सॉस भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए कुरकुरे से बिल्कुल भी कट करके आप खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं दोस्तों। हम तो बराबर ही अक्सर ही इसको बना देते हैं क्योंकि ये बहुत आसान तरीके से बन जाते हैं। तो यहाँ देखिए हमने एक और भी बना दिया है प्लेट, इसमें चिली सॉस हमने डाल दिया है। तो चिली सॉस भी आप डाल के इसको बना दीजिए और भी अच्छे लगेंगे। थोड़ा सा आप चाहें तो और भी जो भी कट किए हों सामान इसमें डालने के लिए तो आप इसमें ऊपर से ग्रीसिंग कर सकते हैं और अच्छे लगते हैं। तो देखने में अच्छे लग रहे हैं ना दोस्तों, तो खाने में भी बिल्कुल भी अच्छे हैं। इसी प्रकार से जिस प्रकार से चाट वाले बना के देते हैं ना चाट वगैरह, तो उसी तरीक़ा से है। बस हमने इसमें पकौड़ियाँ ऐड कर दिया है, ऊपर से हमने सजा दिया है। तो आप बिल्कुल भी हमारे तरीक़ा से खाइए और बनाइए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।